हेलो एवरीवन, आप सब लोगों को मेरे नए ब्लॉग में स्वागत है। आज मैं अपने sasural का home tour वीडियो देने वाली हूँ। जैसे कि मैंने आप सब लोगों को पहले बताया था कि मेरे sasural में हमारा दो घर है, एक है गांव में काबूगंज साइड और एक है सिलचर टाउन के अंदर। तो आज जो टाउन वाला घर है मैं उसका home tour वीडियो देने वाली हूँ। और ये जो देख रहे हो ये है सुपारी है। सुपारी आ, मतलब सुपारी को हम लोगों ने ड्राई करके रखा है। तो ये ड्राई होने के बाद आ, इसको मतलब यूज़ किया जाता है, खाया जाता है। और ये अभी जो रूम देख रहे हो ये है स्टोर रूम है, अंदर भी एक है, ये वाला भी स्टोर रूम है। हाँ, ये वाला भी स्टोर रूम है। और अभी जैसे हम लोग भी यहाँ पे नहीं रहते सिलचर में, हम लोग भी बाहर रहते, तो मेरे जो इन-लॉज है मम्मी पापा, मेरे सास ससुर मतलब ज़्यादातर तक गांव में ही रहना पसंद करते हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ पे नहीं आते, यहाँ पे भी आते हैं। यहाँ पे अगर कुछ काम होता है टाउन में तो यहाँ पे आके <laughs> दो तीन दिन तक स्टे करते हैं। फिर से जब गांव में जाते हैं तो ये वाला घर लॉक ही रहता है। तो अभी पहले जब मेरे शादी के टाइम मुझे मेरा जब शादी हुआ था तो मुझे इस घर में ही लाया गया था। तो पहले काफ़ी मतलब इस घर में काफ़ी सामान था, तो अभी तो ऑलमोस्ट पूरा खाली है, क्योंकि फर्नीचर जो भी था मतलब सोफ़ा वगैरह, गोदरेज, मेरे शादी में भी मेरे मायके से जो दिए गए थे सारे सामान अभी गांव वाले घर में लेके चले गए हैं, क्योंकि मम्मी पापा वहाँ पे ही ज़्यादा रहते हैं। ये वाला घर अभी हम लोग सोच रहे हैं कि रेंट पे देने को, क्योंकि वहाँ पे उन लोगों का मन है तो चलो ठीक है, मतलब अभी हम लोग भी नहीं रहते तो दोनों का यहाँ पे अच्छा नहीं लगता, मतलब बोर हो जाते हैं। तो गांव में तो सब लोग हैं, इसलिए उन लोगों का मन वहाँ पे ही लगा रहता है। और ये है मम्मी पापा का फ़ोटो, मेरे सास ससुर का। और अभी जो आप लोगों ने देखा वो था ड्राइंग रूम। और ये है यहाँ पे भगवान का आसन रखा गया है, हाँ भगवान जी को यहाँ पे रखा गया है। और ये है मम्मी पापा का बेडरूम, और वो वहाँ पे बैठ के अभी के लिए वहाँ पे बैठ के वो ऑफिस कर रहा है। और ये जो रूम देख रहे हो ये मेरा कमरा था पहले मेरे शादी के टाइम। तो इसी कमरे में मेरे जो जितने भी सारे मेरे सामान थे, बेड वगैरह, ड्रेसिंग टेबल, गोदरेज, आलना वगैरह सब मैं यहाँ पे ही इस रूम में ही था। तो ये वाला रूम मैं पहले यूज़ करती थी। और मैं फिर से बाहर की तरफ जा रही हूँ, बाबा ही शायद से बाहर निकल गया बोल के मैं देख रही हूँ, तो वो बाहर ही खेल रहा है। और ये वाला जो रूम देख रहे हो ये भी एक बेडरूम ही था पहले। तो यहाँ पे भी एक बेड था, शोकेस भी यहाँ पे रख रखा गया था। और ये जो कपड़े का जो अलना देख रहे हो ये तो सेम जगह पहले भी यहाँ पे ही था, अभी भी है। और ये है बाथरूम।
बाथरूम इस साइड पे है। और यहाँ पे पहले एक बेड भी था, अभी सब हटा दिया गया है, मतलब ऑलमोस्ट सारे सामान तो वहाँ पे ही लेके चले गए हैं। और ये वाला है डाइनिंग रूम, यहाँ पे लंच डिनर वगैरह जो भी होता है यहाँ पे ही हम लोग करते हैं। और ये है किचन। किचन का सामान भी ऑलमोस्ट जितना मतलब यहाँ पे ज़रूरी है, मतलब जब भी आते हैं जो भी यूज़ करते हैं वही रखा है और बाकी सब वहाँ पे लेके चले गए हैं। और यहाँ पे है पॉन्ड जो पहले हम लोग यूज़ करते थे, अभी तो मम्मी पापा भी यहाँ पे नहीं रहते तो इसका जो पानी है काफ़ी गंदा हो चुका है, तो हम लोग यूज़ नहीं करते। ट्यूबवेल है तो उसी का पानी ही यूज़ करते हैं। और ये रहा घर का साइड, इस साइड से होकर भी हम लोग पॉन्ड की तरफ जा सकते हैं, लेकिन अभी पानी जो है वो काफ़ी गंदा हो चुका है तो हम लोग यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन वॉकिंग वगैरह कर सकते हैं। साइड वगैरह सब क्लीन है तो हम लोग ऐसे वॉकिंग करते रहते हैं। और यहाँ पे ये नाम जो हम लोग हमेशा यूज़ करते हैं हर एक वेज करी में, नॉन वेज में भी, फिश करी में आप ऐड कर सकते हो, तो हम लोग यूज़ करते हैं। और ये जो पेड़ देख रहे हो ये सब सुपारी का पेड़ है। पहले तो इससे भी ज़्यादा थे, मेरे हस्बैंड बोला करते हैं कि आ, पहले हंड्रेड से भी ज़्यादा पेड़ थे सुपारी का पेड़। अभी मानसून के टाइम और अर्थक्वेक के आप सब लोगों को तो पता है आसाम में ये सब ज़्यादा होता है, तो सुपारी के पेड़ काफ़ी लंबा रहता है, तो उस टाइम टूट के गिर चुका है। और अभी अभी जो आप लोगों ने देखा वो है करी पत्ता का पेड़ है। और यहाँ पे बाबा अपने पापा के साथ दुकान गया था, वहाँ से अपने कुछ खिलौने लेके आए हैं और आने के बाद अपने दादाजी को दिखा रहा है खिलौने क्या क्या लेके आए बोल के। और पापा बाबा के साथ मजाक कर रहा है, खेल रहा है और बाबा क्या लेके आए हैं वो देख रहा है वो सब।
और भी আছে।
अभी हम लोग आए हैं एक मौसी के घर, एक ही लेन में रहते हैं, फिर भी जब भी हम लोग सिलचर में आते हैं इधर उधर जाने के चक्कर में नहीं हो पाता है, तो मौसी को भी बुरा लगता है। लेकिन इस बार मैं पूरा प्लानिंग करके आई हूँ, नहीं इस बार तो जाना ही जाना है। और जब भी मतलब हमेशा जब भी बात होता है तो बोलते रहते हैं वो लोग कि मतलब बाबाई को लेके आने के लिए, तो बाबाई को देखते ही सब लोग पूरा पागल हो चुके हैं, <laughs> जो भी बोल रहे हैं बाबाई वो दे रहे हैं। और मौसी जो है वो हम लोग को देखते ही अपनी जो बेटी है मेरी ननंद उसको बोल रही है कि भैया भाभी आए हैं, ये बनाओ वो बनाओ। और मैं मौसी को बोल रही हूँ हाई करने के लिए, और मौसी को समझ में नहीं आ रहा था, वो कुछ नहीं कर रही थी। और लास्ट में वो फाइनली कर दी, हाई कर दी।
এডিটতে কুমে করো দাদা নাতি তি বাহ বারে।
Yummy.
और पीछे जो है वो है मेरी प्यारी सी ननंद, जो बहुत ही ज़्यादा क्यूट है, बहुत ही प्यारी है। उसके साथ मैं एक शॉर्ट वीडियो बना के भी ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आप लोग में से अगर किसी ने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। और अभी हम सब लोग बैठकर, मैंने आने के बाद मेरी जो ननंद है, मेरी प्यारी सी ननंद, उन्होंने नूडल्स बनाया था, तो वो सब मैं अभी सर्व करके लेके आई हूँ। तो अभी हम लोग सब लोग बैठ के वो सब एंजॉय करने वाले हैं। और इधर मेरे हैंडसम देवर को देखो, भतीजा जो बोल रहा है वो दे रहा है, अपना जो ट्रॉली है वो भी दे दी। और बाबा उस ट्रॉली को पाकर पूरा खुश है, बिजी है एकदम।
মেসো কুমাতে আইতে? কালি আইতে?
আয়া বারো দিতু ইয়া, বহুত। ওপে রাখতে তুই ইয়া। ঘরে না থাকলে মি জীবন তো বিয়া বিয়া তো।
আরে, না।
হাবি মি।
বাবা বিয়া।
শক্তিমান। শক্তিমান।
শক্তিমান।
সঞ্জিত সৌ তাই পেই মা মেলো ডাঙর না।